हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Home Education में। तो डियर स्टूडेंट, आज का ये वीडियो जो है बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि जो है गर्मियों का दिन आ चुका है और इस समय जो है आग लगना जो है बहुत ही संभावना आग लगने की बनी रहती है। आप लोग देखते होंगे कि घर जल गया, दुकान जल गया, फसल जल गया, ये जो है बहुत ही समस्या बनी रहती है आग लगने की गर्मियों के दिनों में। तो आग लगने की समस्या से बचने के लिए हम कौन से उपाय इस वीडियो में बताएँगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए हम देखते हैं आग लगने पर नियंत्रण कैसे करें। बहुत ऐसे बच्चे हैं उनको मालूम है फायर विकेट जो है आग को जल्दी बुझा देता है, जल्दी बुझा देता है, लेकिन जो है बहुत ऐसे जगह पे है जो फायर विकेट की जो है कमी रहती है, वो जो आग लगने के जो है कुछ देर बाद आती है फायर विकेट, ठीक है। तो तो आग लगे और तुरंत क्या किया जाए कि आग जो है बुझ जाए, ठीक है। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा है आग नियंत्रण कैसे करें, ठीक है। इसका हम उत्तर इस इस प्रकार लिखेंगे। देखिए ये जो है एग्जाम में भी पूछ सकता है, आग नियंत्रण कैसे करें। क्लास एट का जो है साइंस है उसमें आप लोगों को दिया है आग नियंत्रण करने को मिलेगा। आग गर्मियों के दिनों में बहुत ज्यादा लगता है। गांव और शहरों में, गांव और शहरों में घर सॉरी आग घर और फसल को बर्बाद कर देती है। देखिए जब आग लगता है तो, तो क्या होता है, घर भी जल जाता है और फसल भी बर्बाद हो जाता है, जल जाता है। आग पर नियंत्रण पाने के लिए, आग पर नियंत्रण पाने के लिए हम आग को जल डालते हैं, आग पर जल डालते हैं। आग बुझाने के लिए सिंपल सा क्या करते हैं हम लोग, जल डालते हैं, यानी कि पानी डालते हैं। तो पानी डालने पर भी वो आग नहीं बुझता है। जल ज्वलनशील पदार्थ को ठंड कर देता है। ऐसा करने से आग का फैलाव बंद हो जाता है। देखिए जब आग लगती है उस पर हम पानी डालते हैं तो आग को क्या है, जो आग फैलता है वो नहीं फैलता है, बंद हो जाता है फैलना। इस प्रक्रिया, इस प्रक्रिया में जो जो जल वाष्प बनती है, आग आग पर हम पानी डालते हैं तो वह प्रक्रिया कौन सी होती है, जल वाष्प वह बाहरी आयु की आपूर्ति कर कर बंद कर देता है, ठीक है। वह बाहरी आयु की आपूर्ति बंद कर देता है और आग बुझ जाता है। तो ये जो है तरीका है आग पर नियंत्रण के।
आग पर पानी डाल देंगे तो जो है आसानी से आग बुझ जाएगा और ज़्यादा आग तेज हो जाए तो फायर विकेट के माध्यम से आप उसके द्वारा आप आग को बुझा सकते हैं। तो ये रहा आग पर नियंत्रण। उम्मीद करते हूँ कि यह वीडियो जो है आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलता है अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thank you for watching my video.